Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में तैलप द्वितीय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये जो तैलप सेकंड है ये कौन था? ये कल्याणी के चालुक्यों का संस्थापक था, ठीक है। अब देखिएगा, हमने आपको पहले बताया था कि जो चालुक्य वंश है ये दक्षिण भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था और इसकी तीन शाखाएं थी, बादामी या वातापी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य, ठीक है। अब जो बादामी या वातापी के चालुक्य हैं ये कर्नाटक बीजापुर में थे और इनका जो संस्थापक करता है वो पुलकेशिन प्रथम था, ठीक है। और ये चालुक्यों की मूल शाखा थी और सबसे महत्वपूर्ण शाखा भी यही थी। इन्होंने जो दक्षिण का जो राजवंश था पल्लव राजवंश, उससे लड़ाई की थी और उत्तर में जो हर्षवर्धन है उसको भी जो शक्तिशाली शासक था बादामी के चालुक्यों का पुलकेशिन सेकंड, उसने हराया था, ठीक है। और अंत में क्या होता है कि जो कीर्तिवर्मन सेकंड होता है उसके काल में ये राष्ट्रकूट आ जाते हैं और राष्ट्रकूटों का जो संस्थापक है दंती दुर्ग वो और फिर उसका उत्तराधिकारी कृष्णा फर्स्ट, ये दोनों मिलके और रास ये जो बादामी के चालुक्य हैं इनका दमन कर देते हैं। फिर इधर आपका आता है वेंगी के चालुक्य, जिनको पूर्वी चालुक्य भी कहा गया है। तो जो पुलकेशिन सेकंड था वह दक्षिणापथ का स्वामी हो जाता है और इनको मतलब जो आंध्र प्रदेश है वहाँ पर अपने छोटे भाई कुब्ज विष्णुवर्धन को स्थापित करता है। और फिर वहाँ पे जो कुब्ज विष्णुवर्धन है उसके उत्तराधिकारी ने वहाँ पर स्वतंत्र चालुक्य राजवंश की स्थापना की थी। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि वेंगी के चालुक्यों का जो संस्थापक है वह है कुब्ज विष्णुवर्धन था। और वेंगी के चालुक्यों के बारे में भी हमने पढ़ लिया है। वेंगी के जो चालुक्य हैं ये जो दक्षिण की जो शक्तिशाली शक्ति थी राष्ट्रकूट राजवंश, इससे लड़े थे ये लोग और इन्होंने इनका पतन भी कर दिया था चालुक्यों का। और लास्ट में क्या होता है कि जो वेंगी के चालुक्य हैं ये चोल राज्य में शामिल कर लिए जाते हैं। इसके बाद क्या होता है कि कल्याणी के चालुक्य आते हैं। तो एक तरह से जो चालुक्य हैं वो राष्ट्रकूटों के सामंत हो जाते हैं। और फिर क्या होता है कि धीरे धीरे जो राष्ट्रकूट हैं उनमें ही गृह कलह फैल जाता है, उन उनमें जो आंतरिक अशांति फैल जाती है, इससे राष्ट्रकूट राजवंश कमज़ोर पड़ जाता है। और फिर उनका ही एक सामंत जो चालुक्य सामंत होता है तैल या तैलप सेकंड, वह मौका पाकर और फिर राष्ट्रकूट शासक कर्क सेकंड को हराता है और कल्याणी के चालुक्य राजवंश की स्थापना करता है, जो मतलब आगे चल के और चोल तथा परमारों से लड़ते हैं, ठीक है। यही छोटी सी कहानी है और हमने चालुक्य राजवंश पे काफ़ी वीडियोस बनाए हैं। एग्जाम की दृष्टि से ये टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आप वीडियोस को ध्यान से देखिएगा।
मुझे आशा है कि यदि आप हमारे वीडियोस देखेंगे तो आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम में गलत नहीं होगा, ठीक है। तो देखिएगा कि <clears throat> जो कल्याणी है ये पश्चिमी बंगाल, केरल, इधर मतलब कल्याणी के जो चालुक्य राजवंश है इनका शासन फैला हुआ था। और दसवीं शताब्दी के अंत में कल्याणी में जो चालुक्यों की एक शाखा का उत्कर्ष होता है। और इस समय क्या होता है कि दक्षिण की जो राजनीतिक स्थिति है उसमें निरंतर परिवर्तन हो रहे थे। मालवा के परमार शासकों के निरंतर आक्रमणों के कारण राष्ट्रकूट साम्राज्य जर्जर हो गया था। तो राष्ट्रकूटों के बारे में हमने आपको पहले भी बताया कि ये दक्षिण में एक शक्तिशाली राजवंश था और महाराष्ट्र में इनमें इसमें इन्होंने अधिकार कर रखा था और इनका जो संस्थापक करता है वो दंती दुर्ग था, ठीक है। और इनकी राजधानी मान्य खेत थी, ठीक है। अब क्या होता है कि जो राष्ट्रकूट शासक कृष्ण थर्ड है उसके जो दुर्बल उत्तराधिकारी थे कौन कौन, खेटिक और कर्क सेकंड, ये राष्ट्रकूट राजवंश की सुरक्षा करने में असक्षम रहते हैं। और जो अंतिम राष्ट्रकूट शासक होता है कर्क सेकंड, उसके समय में उसका सामंत चालुक्य वंशीय जो तैलप सेकंड होता है वह शक्तिशाली हो गया। और उसने क्या किया कि नौ सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में तैलप सेकंड ने अपनी शक्ति और कूटनीति से राष्ट्रकूटों की राजधानी मान्य खेत पर अधिकार कर लिया और नए राजवंश की स्थापना की जो कल्याणी के चालुक्य राजवंश के नाम से प्रसिद्ध हुआ और इन्हें पश्चिमी चालुक्य के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। यही था आपका कल्याणी का चालुक्य राजवंश और इसके जो संस्थापक है तैलप सेकंड, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो देखिएगा, कल्याणी के चालुक्यों का स्वतंत्र राजनैतिक इतिहास तैल अथवा तैलप सेकंड ने के समय से प्रारंभ होता है और तैलप सेकंड ने नौ सौ तिहत्तर से सत्तानवे ईस्वी तक शासक रहा था। नीलगुंड लेख से पता चलता है कि अय्यण ने राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण द्वितीय की कन्या से विवाह कर दहेज में विपुल संपत्ति प्राप्त की और उसके किसके अय्यण के पुत्र विक्रमादित्य चतुर्थ का विवाह कलचुरी राजा लक्ष्मण सेन की कन्या बोंथा देवी के साथ संपन्न हुआ। इसी से तैलप सेकंड की का जन्म होता है। तो जो तैलप सेकंड है ये है चालुक्य शासक विक्रमादित्य चतुर्थ और कलचुरी राजा लक्ष्मण सेन की कन्या बोंथा देवी से उत्पन्न हुई संतान थी, ठीक है। नीलकंठ शास्त्री का विचार है कि ये सभी शासक बीजापुर तथा उसके समीपवर्ती क्षेत्र में शासन करते थे, जो इस वंश की मूल राजधानी के पास में था। तैलप सेकंड पहले राष्ट्रकूट शासक कृष्ण तृतीय की अधीनता में बीजापुर में शासन कर रहा था। धीरे धीरे उसने अपनी शक्ति का विस्तार करना प्रारंभ किया। कृष्ण तृतीय के उत्तराधिकारियों कौन कौन थे? खोटिक और कर्क सेकंड। इसके समय में राष्ट्रकूट वंश की जो स्थिति है वह कमजोर पड़ गई थी और जो महत्वाकांक्षी तैलप है इसने इसका लाभ उठाया।
नौ सौ तिहत्तर चौहत्तर में उसने राष्ट्रकूटों की राजधानी मान्य खेत पर आक्रमण कर दिया। युद्ध में कर्क मारा गया तथा राष्ट्रकूट राज्य पर तैलप का अधिकार हो गया। उसकी इस सफलता का उल्लेख खारे पाटन अभिलेख में मिलता है। और तैलप ने गुजरात के अलावा शेष सभी भागों पर अपना अधिकार जमा लिया जो पहले राष्ट्रकूटों के स्वामित्व में थे। तो हम कह सकते हैं कि राष्ट्रकूटों के पतन के साथ ही कल्याणी के चालुक्य राजवंश का उदय होता है और ये आगे चल के चोलों तथा परमारों से युद्ध भी करते हैं। तो देखिएगा, कहने को तो जो तेल सेकंड है, जो तेल सेकंड है उससे पूर्व भी हमें कई शासकों के नाम मिलते हैं, जैसे कि कीर्ति वर्मा सेकंड है, तेल फर्स्ट है, विक्रमादित्य थर्ड है, भीमराज अय्यन प्रथम तथा विक्रमादित्य फोर्थ, ठीक है। और ये सबके सब क्या है, चालुक्य राष्ट्रकूटों के सामंत थे। और जो तैलप सेकंड है ये भी राष्ट्रकूटों का सामंत था, लेकिन ये बाद में राजा बन जाता है, ठीक है। अब देखिएगा जो कल्याणी के चालुक्य हैं इनका चोलों से युद्ध होता है, ठीक है। तो जो चोल राजवंश है, इस राजवंश की स्थापना विजयालय नामक व्यक्ति ने की थी और चोल है ये प्रारंभ में पल्लवों के संबंध थे, ठीक है। तो पल्लवों के बारे में भी हमने आपको पहले पढ़ाया है, आप पहले वाले वीडियोस को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। तो देखिएगा चोलों से युद्ध, राष्ट्रकूट प्रदेशों पर अधिकार करने के बाद तैलप ने चोलों तथा परमारों से संघर्ष किया। अब ये परमार कौन आ गए, तो ये भी एक मतलब राजवंश था और ये मध्यकालीन भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था और ये राजपूतों की एक शाखा थी। इसका अधिकार जैसे कि धार, मालवा, उज्जैनी, आबू पर्वत तथा अमरकोट तक था, ठीक है। तो देखिएगा जो कल्याणी के चालुक्य हैं इनका पहले चोलों के साथ होता है और फिर परमारों के साथ संघर्ष होता है। 980 ईस्वी के लगभग उसने चोल शासक उत्तम चोल को पराजित किया। उत्तम चोल के बाद राजराज प्रथम चोल वंश का शक्तिशाली राजा बना। उसने अपनी शक्ति का विस्तार करते हुए गंगवाड़ी तथा नोलंबवाड़ी को जीत लिया। तैलप को राजराज से भी संघर्ष करना पड़ा। तैलप ने राजराज को पराजित कर दिया था। तो क्वेश्चन आ सकता है कि भाई जो कल्याणी के कल्याणी का जो चालुक्य शासक तैलप सेकंड है, इसका मतलब समकालीन शासक चोल शासक कौन था? वो है आपका उत्तम चोल और राजराज प्रथम, ठीक है।
अब देखिएगा कल्याणी के चालुक्यों के चालुक्यों का जो मालवा के परमारों से युद्ध हुआ था उसकी कहानी देखिएगा। चोलों के बाद तैलप का मालवा के परमार वंश के साथ संघर्ष छिड़ गया था। उसका समकालीन परमार वंश का शासक कौन था? मुंज था, ठीक है। तो तैलप सेकंड का समकालीन परमार शासक मुंज था। मेरुतुंग कृत प्रबंध चिंतामणि से पता चलता है कि तैलप ने मुंज के ऊपर छह बार आक्रमण किया। जब उसके मंत्री रुद्रादित्य को इसके विषय में पता चला तो उसने आग में कूदकर आत्महत्या कर ली, क्योंकि उसने मुंज को गोदावरी पार न करने की सलाह दे रखी थी। इस बार मुंज पराजित हुआ। मुंज है वह छह बार जीतता है लेकिन सातवीं बार हारता है, ठीक है। अब क्या होता है कि मुंज है वह पराजित होता है और बंदी बना लिया जाता है। बताया गया है कि कारागार में उसकी निगरानी के लिए तेल की अधेड़ उम्र की विधवा बहन मृणालवती को रखा गया था। मुंज उससे प्रेम करने लगा। उसने कारागार से निकल भागने की गुप्त योजना तैयार की और इसे मृणालवती को बता दिया था, किंतु उसने मुंज के साथ छल किया तथा उसकी योजना का रहस्योद्घाटन कर दिया, बता दिया था। फलस्वरूप मुंज को कारागार में कठोर यातनाएं देने के बाद तैलप ने उसका सिर काट दिया था, ठीक है। देखिएगा कि जो मालवा के परमार हैं उनका एक शक्तिशाली शासक था मुंज, जो तैलप सेकंड को छह बार हराता है, लेकिन मुंज है वह है सातवीं बार भी तैलप पे आक्रमण करता है और इस आक्रमण में वह हारा जाता है और फिर क्या करता है, इसको तैलप सेकंड है वह बंदी बना लेता है और लास्ट में इसको मार देता है, ठीक है। तो देखिएगा अंत में हम यही कह सकते हैं कि इस प्रकार जो तेल सेकंड है वह है एक शक्तिशाली शासक था। उसने चालुक्य वंश की प्रतिष्ठा को फिर से स्थापित कर दिया था और यह महान विद्वानों का संरक्षक भी था। इसने कन्नड़ भाषा की उन्नति में सहयोग दिया था, ठीक है। अब देखिएगा ये जो आपके हैं मेरुतुंग, मेरुतुंग है एक, ये एक महान विद्वान था और ये गुजरात का रहने वाला था और ये मेरुतुंग है ये एक प्रसिद्ध जैन विद्वान थे। कई बार पूछ लेते हैं मेरुतुंग है ये कौन से धर्म को मानने वाले थे, ये जैन धर्म को मानने वाले थे और इनकी रचना है प्रबंध चिंतामणि, ठीक है। तो देखिएगा इस वीडियो में हमने आपको तैलप सेकंड के बारे में पढ़ाया है। आगे के वीडियोस में हम आपको कल्याणी के महान चालुक्य शासकों के बारे में और भी पढ़ाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।